दोस्तों अभी अभी trending star khesari lal yadav live आए थे और कल जो हुआ था विवेक सिंह live आए थे। उससे पहले बी आई बी विजेंद्र सिंह ने एक वीडियो डाली थी जिसमें काफ़ी सारे एलिगेंस लगाए गए थे, यानी कि चोर बताया गया था अखिलेश कश्यप और विवेक सिंह को। खेसारी लाल यादव की टीम को टारगेट करते हुए बी आई बी विजेंद्र सिंह ने काफ़ी कुछ बातें बताई और उसी को लेके आज trending star khesari lal yadav live आए और उसमें खेसारी लाल यादव ने पूरा क्लियर कर दिया कि ये सारी चीज़ें कहीं एक तरफा से हो रही है, कोई हमारे टीम में ऐसा नहीं है जो कि हमारे साथ छल कर सकता है, हमारे टीम के साथ धोखाधड़ी कर सकता है, मेरे साथ धोखाधड़ी कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये सारी चीज़ें एक तरफ से हो रही हैं। ग्लोबल जंक्शन म्यूजिक का agreement हुआ है, वहीं से ये सारी बातें हो रही है। खेसारी लाल यादव ने ये भी कहा कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो खेसारी लाल यादव को बर्बाद होना देखना चाहते हैं और वही लोग ये सारी बातें करवा रहे हैं और अलग-अलग न्यूज़ बनवा रहे हैं। अब बी आई बी विजेंद्र सिंह ने जो बातें कही थी ये बातें उन साइड से ही आ रही है जहां से ये ग्लोबल जंक्शन म्यूजिक का मुद्दा उठा था और खेसारी लाल यादव अभी इसमें फंसे हुए हैं। और खेसारी लाल यादव ने ये भी कहा कि हमारे टीम के कोई भी बंदा ऐसा नहीं है, उन्हीं की देन है कि आज trending star khesari lal yadav कुछ है अपने भोजपुरी इंडस्ट्री में, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे टीम के कोई भी बंदा गद्दार नहीं है, सब हम मेहनती है, हमारे साथ सुबह शाम मेहनत करते रहते हैं। यहीं पे खेसारी लाल यादव agreement के बारे में भी और भी कुछ बातें बताई। खेसारी लाल यादव ने कहा कि हमें कोई पाँच करोड़ रुपया नहीं मिला था, हमें सिर्फ तीस लाख रुपया मिले थे। जो पैसे मिले थे तीस लाख रुपया आठ गानों के, वो गाने हमने गा दिया है। लेकिन ये कंपनी आगे भी agreement करना चाहती थी, अपने इशारों पे नचाना चाहती थी, मतलब कि ये, ये गाना अच्छा नहीं है दूसरा गाना दीजिए, या पहला गाना हमें ही दीजिए। ऐसी ऐसी काफ़ी चीज़ें खेसारी लाल यादव को परेशान की जाती थी ग्लोबल जंक्शन म्यूजिक से। और खेसारी लाल यादव ने ये भी कहा कि ये मुद्दा सॉर्ट आउट हो जाएगा, लेकिन वो करना नहीं चाहेंगे क्योंकि ये लड़ने वाले इंसान हैं। खेसारी लाल यादव ने कहा कि मैं एक अभिमन्यु हूँ, मैं लड़ के मरूंगा, मैं भागूंगा नहीं। इसी लाइन में खेसारी लाल यादव ने अपने टीम के बारे में काफ़ी सारी बातें बताई कि उन्हीं का then है कि आज हम यहाँ पे हैं। वो लोग दिन रात मेहनत करते हैं खेसारी लाल यादव को बड़ा बनाने में। और खेसारी लाल यादव ने और भी बातें बताई जैसे वो जितना दान पुण्य करते हैं वो सिर्फ अपने लिए करते हैं और बाकी जितनी अपनी टीम्स को, अपने घर वालों को, अपने दोस्तों को जो गाड़ी, जो घर, बंगला बना के दिए हुए हैं सब उन लोगों का है। सिर्फ खेसारी लाल यादव अपने लिए दान पुण्य करते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले विकलांगों के लिए साइकिल गिफ्ट की थी खेसारी लाल यादव ने, गरीबों को खाना खिलाया था, गरीब लोगों की शादी कराते हैं खेसारी लाल यादव। ये सारी बातें बता रहे थे खेसारी लाल यादव कि ये सब हम अपने लिए किए हैं, बाकी तो जितना जो मेहनत किया है उस हिसाब से जो पाया है। इतने उनके टीम के लोग कोई बंगला बना लिया, कोई घर बना लिया, कोई इतनी अच्छी अच्छी गाड़ियाँ पे घूम रहा है, मतलब ये सारी उनकी मेहनत है। ये कहना है खेसारी लाल यादव का। मतलब अभी खेसारी लाल यादव ने पूरा डाउट क्लियर कर दिया कि हमारे टीम पे जो आरोप लग रहे हैं कि अखिलेश कश्यप, इनके मैनेजर विवेक सिंह जो कि घूस लिए हुए हैं इनको फंसाने के लिए। तो खेसारी लाल यादव ने आज टोटली क्लियर कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, ये सारी चीज़ें एक तरफ से हो रही है। कोई हमें बर्बाद देखना चाहता है और खुद अकेले मार्केट में बजना चाहता है। और यही भी एक बात उठती है कि आखिर ये इंसान है कौन, कौन बर्बाद होना देखना चाहता है। शाम को एक डिटेल्स में वीडियो आएगी, इस पर हमारे चैनल पे आप ज़रूर देखिएगा कि कौन खेसारी लाल यादव को फंसाना चाहता है, कौन खेसारी लाल यादव को भोजपुरी इंडस्ट्री से बाहर करना चाहता है। पे पूरी डिटेल्स में आज वीडियो आएगी मेरे चैनल पे, आप शाम को पाँच बजे ज़रूर देखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसमें हम आपको प्रूफ के साथ दिखाएंगे खेसारी लाल यादव को कौन फंसाना चाहता है, कौन इंडस्ट्री से बाहर करना चाहता है खेसारी लाल यादव को, और एक तरफा बजना चाहता है, भोजपुरी इंडस्ट्री में राज करना चाहता है। क्योंकि उसको तो दिक्कत है, जब से खेसारी लाल यादव मार्केट में आए हैं 2011 से अभी तक लगातार खेसारी लाल यादव नंबर वन बने हुए हैं और वो इंसान नहीं चाहता है कि खेसारी लाल यादव और भी आगे जाएँ और हमारा रुतबा पीछे हटता जाए, हम बर्बाद होते जाए। इसलिए खेसारी लाल यादव को agreement के चक्कर में फंसा रहे हैं लोग और अलग अलग न्यूज भी बना रहे हैं। आगे खेसारी लाल यादव ने यह भी कहा कि हाँ, मैं परेशान हूँ, इस agreement ने मुझे काफ़ी परेशान किया है। पिछले 10-12 दिन तक मैं सोया नहीं हूँ, मेरी फैमिली नहीं सोई है, अपनी वाइफ का भी नाम ले रहे थे, उनके बच्चे भी नहीं सोए हैं, क्योंकि इस agreement से खेसारी लाल यादव काफ़ी परेशान हैं। ये भी कहा खेसारी लाल यादव ने कि जो कोर्ट का फैसला आया है मैं उसका सम्मान करता हूँ, लेकिन मैं इसके लिए लड़ूंगा, मैं ऐसे छोड़ के भागने वाला नहीं हूँ, मैं लड़ के मरने वाला हूँ अभिमन्यु की तरह। श्री कृष्ण का आशीर्वाद है, ज़रूर हमें इंसाफ मिलेगा। खेसारी लाल यादव ने ये भी गुहार लगाई अपनी पूरे भोजपुरी टीम से कि सबको आना चाहिए साथ में, सब सब एक साथ मिलकर अगर खड़े हो जाएंगे तो सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। आने वाले दिनों में कोई भी भोजपुरी का सुपरस्टार ऐसे बर्बाद नहीं होगा जैसे अभी मुश्किलें खेसारी लाल यादव पे खड़ी हुई हैं। नहीं तो एक ना एक दिन ऐसा आएगा कि एक एक करके सारे सुपरस्टार ऐसे ही बर्बाद होते जाएंगे और हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री एकदम से बर्बाद हो जाएगी। और ये सारी बातें आज के live में खेसारी लाल यादव ने बताई। और अगर आपको पूरी विडियो देखनी है खेसारी लाल यादव के live का, तो आप उनको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, खेसारी लाल यादव सर्च करिएगा तो आपको उनकी वीडियो देखने को मिल जाएगी। पूरी बाईस तेईस मिनट के वीडियो है, आप देख सकते हैं खेसारी लाल यादव ने आज क्या क्या कहा और ये सारी डाउट क्लियर कर दी कि हमारे टीम की तरफ से कुछ ऐसा नहीं हुआ है कि हमें फंसाने की कोशिश हो, ये एक तरफ से हो रहा है। कोई एक ऐसा इंसान है हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में जो खेसारी लाल यादव को बड़ा नहीं देखना चाहता है। बस यही बातें कही खेसारी लाल यादव ने। और जाते जाते एक और बात कही कि सारा प्यार हमारा ऑडियंस का है, ये प्यार अगर हमारे साथ रहता है तो हमें कोई बर्बाद नहीं कर सकता है। हालांकि मैं परेशान हूँ, बट ऐसा कुछ नहीं है कि मैं बर्बाद हो जाऊंगा। मैं एल्बम का गाना नहीं गाऊंगा, लेकिन मैं फिल्में कर रहा हूं और फिल्मों के गाने भी आ रहे हैं, तो आप गानों का एंजॉय लीजिए और कुछ इंतज़ार कर लीजिए, खेसारी लाल यादव फिर आपके सामने रहेंगे। ऐसी बातें बताई खेसारी लाल यादव ने। बाकी आप क्या कहना चाहते हैं हमारे ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादव के बारे में, एक कमेंट जरूर करिएगा। मैं Dunet Yadav, चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।